हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं Tarot with Krishna में आज एक और सेशन, और आज के लिए जो टॉपिक चूज़ किया है वो है कि आपकी परेशानियों का अंत कब होगा। इस विषय पर आज मैं टैरो रीडिंग करूंगा, आपको बताऊंगा कि आपकी लाइफ में क्या प्रॉब्लम्स हैं, कैसे उनको टैकल करें, सॉल्यूशन क्या है, ये सारी चीज़ें आज कवर करने की कोशिश करूंगा। हर बार की तरह इस बार भी तीन पाइल्स बनाई हैं जो आपकी स्क्रीन पर अब एक साथ दिखाई जा रही हैं। आज की तीनों पाइल्स के लिए सनातन धर्म के तीन देवी देवताओं को लिया गया है। भगवान श्री गणेश पाइल नंबर वन के रूप में प्रतिष्ठित रहेंगे, माता लक्ष्मी पाइल नंबर टू और श्री कुबेर जी पाइल नंबर थ्री के रूप में रहेंगे। तो जो आपको ज़्यादा अच्छे लगते हैं, जिनकी ओर एक खिंचाव लगता है या जिनके साथ एक आकर्षण फील होता है या एक एक फीलिंग सी आती हो, उन्हें ही अपनी पाइल मान लीजिए और उसी के अकॉर्डिंग आज की रीडिंग को देखिए। हर बार की तरह इस बार भी टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कमेंट सेक्शन में भी पोस्ट कर दिया गया है। टाइम स्टैम्प पर क्लिक करके आप अपने पाइल की रीडिंग पर डायरेक्टली पहुंच सकते हैं, पूरा वीडियो आपके लिए फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा। जो लोग मुझसे पहली बार जुड़े हैं उन सभी का Astroguru चैनल पर मैं स्वागत करूंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती हैं। और मेरे पुराने व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल टैरो रीडर भी हूं, तो आपकी स्क्रीन पर ये जो नंबर आ रहा है इसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर अपने लिए आपको एक पर्सनल रीडिंग सेशन चाहिए तो। ये WhatsApp No है, इसके ऊपर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने के लिए। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी पाइल में मिलते हैं। हेलो पाइल नंबर वन, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने भगवान श्री गणेश को चूज़ किया था पाइल के रूप में। चलिए अब भगवान श्री गणेश की आशीर्वाद से उनकी छत्र छाया में रीडिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए आज क्या आता है। पहला कार्ड आपके लिए जो मेरे पास अपीयर हुआ है, this one is two of wands. Second position पर आपके लिए जो कार्ड आया है, this one is prince of cups. Card number three आपके लिए है क्वीन ऑफ कप्स और फोर्थ पोजीशन आपके लिए है द मून. लास्ट में आपके लिए जो कार्ड अपीयर हुआ है फाइनल के तौर पर ये है फोर ऑफ पेंटिकल्स। बहुत बढ़िया कार्ड्स आपके लिए अपीयर हुए हैं, सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से आ रही है। देखिए पाइल नंबर वन, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जीवन में इस समय अपनी तकलीफ़ों को लेकर के या अपनी परेशानियों को लेकर आपको एक अंतहीन सिलसिले जैसी सिचुएशन लग रही होगी और कहीं-कहीं आपको लगता होगा कि इस पूरी सिचुएशन से निकलने की पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि बड़ा अंधकार भरा रास्ता है, बड़ा टेढ़ा मेढ़ा रास्ता है, बड़े सारे बैरियर्स लगे हैं, बहुत सारे रुकावटें हैं। लेकिन इन रुकावटों तक पहुँचे कैसे? कई बार अपनी गलतियों से, कई बार अपनी अच्छाइयों से, कई बार अपने आप को अच्छा साबित करने के चक्कर में और कई बार अपने आप को सिर्फ साबित करने के चक्कर में आपने कई मामलों में एक बार नहीं कई बार गलत रास्ते को चूज़ किया और हर बार जब आपने गलत रास्ते का चुनाव किया तो आपने अपने आप को समझाया कि अब आप इस तरह के रास्ते का चुनाव नहीं करेंगे, लेकिन वही एक गलती रिपीट रिपीट और रिपीट होती चली गई। इस रिपीटेशन की वजह से आपका एक तरीके से पूरा जो एनर्जी कंसंट्रेशन है वो डिस्टर्ब हुआ, डिस्ट्रॉय भी हुआ, और आप एक ऐसी सिचुएशन में फंसे जहां पर आप अपनी परेशानियों को लेकर के पिछले काफ़ी समय से सोच रहे हैं कि ये अंतहीन सिलसिला थमेगा कब। इसके लिए सबसे पहला काम आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहला काम, कुछ भी साबित वाबित करने की कोशिश को बंद कर दीजिए। किसी को कुछ साबित नहीं करना, दुनिया में किसी को साबित नहीं करना, ना दुनिया में किसी के लिए अपने आप को अच्छा साबित करना है, ना अपने आप को प्रूव करना है कि मैं करके दिखा दूंगा, मैं करके दिखा दूंगी, ये सब नहीं करना है। अपने आप को सिर्फ आगे बढ़ाने की कोशिश करिए और वो अपने लिए करिए। जैसा मैं कई बार स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि पढ़ाई करो तो सिर्फ पढ़ाई करने के लिए, बाद में नौकरी करनी है वो बाद में देख लेना, पहले तो पढ़ाई में मन लगा लो, सिर्फ पढ़ाई कर लो, सिर्फ अच्छे से पढ़ाई। क्योंकि वो जो जॉब के प्रेशर्स हैं वो अगर बच्चों पर हम शुरुआत में डाल देते हैं या बच्चा उस चीज़ को माइंड में ले लेता है तो बड़ी डिस्टर्बेंस हो जाती है। जैसे जब आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होते हैं तो रिजल्ट क्या होगा, नहीं हुआ तो क्या होगा, वो प्रेशर आपकी प्रिपरेशन और एग्ज़ाम दोनों को ख़राब कर जाता है। तो इस चीज़ से बचना है, आगे की ज़्यादा मत सोचिए, उतने ही आगे की सोचिए जितना कि रिक्वायर्ड है, जितना ज़रूरी है। तो यहाँ आपको सबसे पहले ये सोचना है कि कदम आगे बढ़ाएं या नहीं, अगर कदम आगे बढ़ाएंगे तो कैसे, कब और कितना बढ़ाएं। तो सबसे पहले इस बात के लिए बिल्कुल संभावनाओं को समाप्त कर दीजिए कि अब लोग आपको इस्तेमाल करेंगे, पहला काम। दूसरा, खुद भी दूसरों के लिए इस्तेमाल होना बंद हो जाइए जब तक कि ज़रूरत नहीं पड़ती। तीसरी चीज़, अपने आप को थोड़ा अनलॉक करिए। आपने अपने आप को फंसा करके रख दिया है। इस पूरे पास्ट का जो सिनेरियो रहा है उसमें अगर आप देखें तो आपकी जो एबिलिटीज़ हैं, आपकी जो क्वालिटीज़ हैं, आपकी जो क्षमता है, वो सब खोती सी चली गई, कहीं खो नहीं गया है, वो बस समझिए एक बक्से में बंद होता चला गया है। आपका आत्मविश्वास डगमगाया, गिरा और वे चीज़ें पिछड़ती चली गईं। अब आप उस चीज़ में आगे आने से घबराहट महसूस कर रहे हैं। ये घबराहट कई बार, जब आप इसका एग्जाम्पल बता देता हूँ, जब आप बड़े होते हैं तो आपको होने लगती है, जब आप छोटे होते हैं तो चार सीढ़ी से कूद जाते हैं, लेकिन जब बड़े होते हैं तो घबराहट आती है कि मोच आ गई पैर में तो क्या होगा, <laughs> कल ऑफिस कैसे जाएंगे, तो आप धीरे धीरे उतरते हैं। लेकिन वही जब आपकी एज कम होती है तो आप परवाह नहीं करते, रिजल्ट की चिंता नहीं करते, कर्म पर विश्वास कर रहे होते हैं। इसलिए छोटे बच्चे बड़े मासूम और प्यारे लगते हैं क्योंकि वे वर्तमान में होते हैं। और जो इन्फेंट्स होते हैं, बिल्कुल छोटे गोद में बच्चे, उनके चेहरे पर बड़ी मासूम मुस्कान होती है क्योंकि उसके लिए ना कोई पास्ट है ना कोई फ्यूचर है, वो सिर्फ प्रेजेंट में जी रहा होता है। और जब कोई प्रेजेंट में जीता है तो उसका जो लुक है वो बड़ा ही यूनिक हो जाता है, तो बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। इसीलिए बुद्ध पुरुष इतने आकर्षक लगते हैं क्योंकि वे न पास्ट से कनेक्ट होते हैं न फ्यूचर की चिंता में होते हैं, वे वर्तमान में स्थिर हो जाते हैं। ये बड़ी बात है। तो अपने आप को सिर्फ अनलॉक करना है। कैसे करेंगे? कुछ पुरानी यादों को याद कराइए अपने आप को, कुछ अपनी काबिलियत, कुछ एबिलिटीज़। एक पेपर ले लीजिए, नोट करिए कि कब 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 आपने मुश्किलों में अपने आप को साबित किया, अपने लिए, किसी और के लिए नहीं, अपने लिए कब साबित किया, कब मुश्किलों में आपने ऐसे काम किए जो लगभग असंभव से थे बट आप कर गए, कब आपने वो अचीवमेंट हासिल करी जो बड़ी मुश्किल जान पड़ती थी बट हो गई। ये चार छः दस चीज़ों का एक ब्यौरा बना लें, नोट्स बना लें, इनको रीड करें। इनसे क्या होगा, चेतना जाग जाएगी। जैसे हनुमान जी थे ना, वो भूल जाते थे कि उनकी शक्तियाँ क्या है। वो छोटे थे बचपन में तो बड़े शरारती थे, ऋषि मुनि जो आसपास के थे उनकी उनकी चीज़ों को इधर उधर कर देते थे, छिपा देते थे, परेशान कर देते थे, तो और शक्तिशाली भी थे। तो ऋषि, एक ऋषि थे, उन्होंने उनको जो है श्राप दे दिया कि जाओ तुम आज से अपनी शक्तियाँ भूल जाओगे। तब से वे थोड़ा शांत रहने लग गए थे। और यही हुआ था समुद्र पर जब आ, समुद्र के पार जब जा करके माता सीता का पता लगाना था तो हनुमान जी शांति से बैठे थे। सारी वानर सेना बैठकर सोच रही थी कैसे पार जाएं। फिर जामवंत ने उन्हें याद दिलाया कि कपीश तुम हो कौन? कपीश मतलब कपि के ईश, कपियों में सर्वश्रेष्ठ, कि तुम हो कौन? तुमने तो सूर्य तक की उड़ान भरी और सूर्य को निगल लिया था, फिर ये समुद्र तुम्हारे लिए क्या ही चीज़ है। तो वहाँ उनको रियलाइज हुआ, याद आया और वे एक छलांग में समुद्र पार करने को तैयार हो गए। तो अपने आप को बस याद कराइए, एक अवेयरनेस की ज़रूरत है, एक छोटे से पुश की ज़रूरत है, एक नन्ही सी चिंगारी की ज़रूरत है, और बस आप उस चीज़ में आगे बढ़ जाएंगे जिस चीज़ में बढ़ना चाहिए। अपनी समस्याओं से आगे निकल जाएंगे, समस्याओं का अतिक्रमण कर देंगे। अतिक्रमण मतलब समस्या को घेर कर खड़े हो जाएंगे कि बेटा अब कहाँ जाओगे। <laughs> और जब समस्या ही समस्या में हो तो फिर उसका कुछ हो नहीं सकता और वो समस्या आपको छोड़ करके चली जाएगी और आप उस समस्या से निस्तारण पा लेंगे, निवारण पा लेंगे। चलिए, ओरेकल योगिक कार्ड्स मैंने निकाल लिए हैं, देखते हैं ओरेकल कार्ड्स आपके लिए फर्दर क्या गाइडेंस लेकर आए हैं। श्री गणेश हमारे पास पहले कार्ड के रूप में, आज की पाइल भी गणेश जी ही हैं, इनका आशीर्वाद डबल मिल गया हमें। दूसरी पाइल, सॉरी दूसरा कार्ड है श्री राधा जी का, माता राधा। कार्ड नंबर थ्री मेरे पास अपीयर हुआ है यमस, ठीक है। यम, इस कार्ड के जो नेम है ये इंग्लिश में है तो ये यमास लिखा हुआ है, बट ये है यम। यम नियम प्रत्यय ऐसी चीज़ें होती हैं, तो ये प्राणायाम और योगिक क्रियाओं में होती हैं। धर्म ये फोर्थ पोजीशन पर, और लास्ट कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है, दिस वन इज अहिंसा। देखिए, अपने आप को तंग करना बंद कर दीजिए। आपका ये सोचना बार बार कि अब आप इस प्रॉब्लम से शायद बाहर नहीं निकल पाएंगे, या आपसे गलतियां लगातार होती चली जा रही हैं, तो ये वाली बात तो सही है कि आपसे गलतियां हो रही हैं, लेकिन ये सोचना कि इस पूरी सिचुएशन से शायद अब आप बाहर नहीं निकल पाएंगे और अपने आप को एक ऐसी उहापोह की स्थिति में घेर लेते हैं जहां आपके लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है कि अब इस सिचुएशन से निकलेंगे कैसे। लेकिन सबसे पहले आप विश्वास करें और उस विश्वास के साथ आगे बढ़ें, लेकिन इस विश्वास में पूर्णता होनी चाहिए। राधा का कार्ड जो कहते हैं कि पूर्णता सबसे अधिक चाहिए, और वो भी विश्वास में। अपने ऊपर जितना विश्वास होगा चीज़ें उतनी बेहतर होंगी और एक एंजाइटी वाली जो फीलिंग है वो कम होती चली जाएगी जैसे जैसे आपका विश्वास बढ़ता जाएगा। जब विश्वास बढ़ता जाए, एंजाइटी की फीलिंग थोड़ी घटती जाए, फिर ईश्वर पर, फिर ईश्वर को पकड़ना है, फिर ईश्वर को पकड़िए। श्री गणेश कहते हैं अब मेरा सहारा ले सकते हो और शुरू करो, शुरू करो। लेकिन जो भी शुरू करोगे ये न्याय संगत, धर्म संगत, तर्क संगत होना चाहिए। कोई अन्याय वाले कर्म नहीं करने हैं, कोई भी शॉर्टकट लेने की कोशिश नहीं करनी। वो रास्ता लंबा है, मुश्किल है, बाधाओं से भरा हुआ है, अंधकार युक्त है, सब सही है, पार वहीं से हो जाएंगे। शॉर्टकट लेना आपके लिए भारी पड़ेगा। श्री गणेश कहते हैं शॉर्टकट की ज़रूरत नहीं है, वहीं से आगे लीजिए, वे आपके साथ बने हुए हैं। और अपने आप को पेनलाइज करना बंद करिए, तंग करना बंद करिए, सिर्फ अवेयरनेस ले आइए, सिर्फ अवेयरनेस, कुछ भी नहीं है। पाइल नंबर वन, आप इस पूरे मामले में अगर थोड़ा गंभीरता से देखें तो जिस प्रॉब्लम में अभी आप फंसे हैं इससे बड़ी प्रॉब्लम से निकल चुके हैं और आप ही निकले हैं, खुद को ही निकाला है। ये तो छोटी सी समस्या है, इससे निकल जाओगे, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। थोड़ा सा सेल्फ रियलाइजेशन लीजिए, अपने आप को अनलॉक करिए, आगे बढ़िए, नैतिकता का साथ दीजिए, कॉन्फिडेंस बनाए रखिए और जीत आपकी होगी। पाइल नंबर वन, आपके लिए आज की रीडिंग यहीं क्लोज करूंगा क्योंकि कंप्लीट हो गई है। तो आज की रीडिंग, आज का टॉपिक आपको कैसा लगा, अपने अनुभव, अपने एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए bye bye. Hello pile number two, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने माता लक्ष्मी को चूज किया था पाइल के रूप में। आपके लिए रीडिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए क्या आता है, कि आपकी परेशानियों का अंत कब होगा, कैसे होगा और आपको क्या करना चाहिए, टैरो की क्या गाइडेंस आपके लिए है। एक बार और शफल कर लूँ। ठीक, मेरे कार्ड्स रेडी। पहला कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है जस्टिस। सेकंड पोजीशन पर आपके लिए जो कार्ड अपीयर हुआ है this one is the moon. Card number three आपके लिए अपीयर हुआ है द लॉर्ड।
Card number four आपके लिए अपीयर हुआ है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, और लास्ट कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है फोर ऑफ कप्स। तीन कार्ड मेजर आर्केना ग्रुप से, दो कार्ड माइनर आर्केना से। जो लोग टैरो के बारे में नहीं जानते, पहली बार जुड़े हैं, उनको बता दूं 78 कार्ड्स होते हैं ट्रेडिशनल टैरो में, 22 कार्ड मेजर आर्केना के और 56 छप्पन कार्ड होते हैं माइनर ग्रुप में। तो 22 में से तीन यहाँ अपीयर हुए हैं। तो पाइल नंबर टू प्रेजेंट टाइम में ऐसा दिखता है कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो फिनेंशियल ज़्यादा है, इकोनॉमिकल ज़्यादा है, अपने प्रोफेशन, जॉब, बिजनेस वगैरह से जुड़े हुए मामले ज़्यादा हैं। अच्छा, ये तो ज़्यादा है, मतलब मैक्सिमम लोग पाइल नंबर टू में जो हैं वो उनकी प्रॉब्लम यही है। तो ऐसा नहीं है कि जिनकी प्रॉब्लम फिनेंशियल नहीं है उनके लिए ये रीडिंग नहीं है, उनके लिए भी है। अब आप शुरू हो रहा है चीज़ें, समझिएगा। जैसा कि मुझे दिखता है पास्ट में आपने सिर्फ अपने आप को सही साबित करने की कोशिश में, सिर्फ सही साबित करने की कोशिश में, जानते हुए कि रास्ता गलत है, जानते हुए कि चीज़ें सही नहीं हैं, इमोरल हैं, आपने चुन लिया और आगे बढ़ गए, और उस चीज़ की वजह से आपका एक ऑरा पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हुआ, नष्ट हुआ। कई सारी गलतियां एक तरह से सम्मिलित रूप में आपके सामने आ गई, आपके कुछ डिसीजंस पर भी उसका असर पड़ा, और वर्तमान में एक ऐसी सिचुएशन जहां चीज़ें आपके लिए थोड़ी मुश्किल हो रही हैं मैनेज करना। फिर से पीछे की बात करते हैं, उसी मामले में जहां पर आपने सिर्फ अपने आप को जस्टिफाई करने, और ये भी किसी चीज़ के लिए नहीं, सिर्फ खुद को जस्टिफाई करने के लिए आपने उस मामले में, उस सिचुएशन में उन लोगों को जज किया जिस सिचुएशन को, जिन लोगों को, जिस मामले को जज करने की ज़रूरत नहीं थी। आपके पास एक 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 अंतर्दृष्टि तो थी, आपको समझ में आ रहा था कि चीज़ें गलत हैं, लेकिन आपने कर दिया। अब कर दिया तो कर दिया, अब उसको बदल तो सकते नहीं, पास्ट में टाइम मशीन तो है नहीं। करना क्या है? अच्छा, यहाँ एक चीज़ और आ रही है, और वो ये कि कुछ मामलों में जल्दबाजी के चक्कर में भी आपने खराब कर ली चीज़ें, तो अब थोड़ा जल्दबाजी से बचना है, और साथ ही साथ कुछ मामलों में ज़्यादा कैजुअल हो गए। देखिए, संतुलन सबसे गजब की चीज़ है। रस्सी पर देखा होगा कुछ लोग चलते हैं, संतुलन होता है, संतुलन बिगड़े तो गिर सकते हैं। जीवन भी संतुलन का नाम है। हर एक चीज़ संतुलित वे में चल रही है। हमारे शरीर में जो दिल है ये धड़क रहा है, संतुलित वे में धड़क रहा है। दिल की धड़कन धीमी हो जाए तो मुसीबत, तेज हो जाए तो मुसीबत। रक्त का संचार जो पूरे बॉडी में धमनियों के द्वारा, ब्लड वेन्स के द्वारा हो रहा है, ये बहुत तेज चलने लगे तो प्रॉब्लम, धीमा चलने लगे तो प्रॉब्लम। पृथ्वी के बारे में वैज्ञानिक कहते हैं कि पृथ्वी हैबिटेटल जोन में है। हैबिटेटल जोन एक निश्चित दूरी को कहते हैं सूर्य से। अगर इस दूरी से पृथ्वी थोड़ा पास होती तो बड़ी गर्म हो जाती, थोड़ा दूर होती तो ठंडी हो जाती, तो यहाँ जीवन नहीं हो सकता था।
मतलब हर एक चीज़ बैलेंसिंग वे में चल रही है, आपको भी बस थोड़ा बैलेंस करने की ज़रूरत है। थोड़े बैलेंस के मिसिंगनेस की वजह से भी ये प्रॉब्लम्स बनी है। अब करना क्या है, सबसे पहले ये समझें, अपनी पुरानी गलतियों वलतियों के लिए बिल्कुल अपने आप को माफ़ कर दीजिए। अपने आप को एक मिनट के लिए रोकिए, बैठाइए, आंखें बंद करिए और सोचिए कि मेरी सारी गलतियों के लिए मैं अपने आप को क्षमा करता हूँ, मैं अपने आप को माफ़ करता हूँ, उनसे अब मेरा कोई नाता रिश्ता नहीं है। गिल्ट से बाहर आ जाइए, तोड़ दीजिए पास्ट का कनेक्शन। मतलब अब अगर कुछ चीज़ें थोड़ी अच्छी या बुरी होती हैं तो पास्ट में ऐसा हुआ था, उसका इम्पैक्ट ऐसा आ गया इस मामले पर, ये सोचना बंद करना है बस, ठीक है। इसको सोचना जैसे ही बंद करेंगे चीज़ें थोड़ी बदलाव में आ जाएंगी। और वो वाली थिंकिंग जहां आपको लगता है कि आपके पास और बेहतर रिसोर्स होते तो आप अपनी प्रॉब्लम से आउटकम कर जाते, कोई ज़रूरत ही नहीं है बेहतर सोर्सेस की। पुराने ज़माने से लेकर के आज तक की बात करें, आज हमारे पास मोबाइल फ़ोन डिवाइसेस हैं, कंप्यूटर्स हैं, लैपटॉप्स हैं, हर तरह की सुख सुविधा है। आज हमें सोच कर लगता है कि भाई सौ साल पहले लोग कैसे जीते थे बिना इन चीज़ों के, बीस तीस साल पहले मोबाइल के बिना कितना मुश्किल रहा होगा, लोग सोचते हैं। लेकिन आज के पचास साल बाद की जो टेक्नोलॉजी होगी, उस टाइम के लोग, उस टाइम पर अगर आप होंगे तो आप भी सोचेंगे कि यार पचास साल पहले जीवन कैसा था, बड़ी मुश्किल थी। बहुत सारी चीज़ें उस समय बदल जाएंगी। हो सकता है कि आपको टैबलेट, मोबाइल, लैपटॉप लेकर के ही ना चलना पड़े, आपकी आंखों के रेटिना में कुछ ऐड कर दिया जाए और सारी चीज़ें आपको दिखने लगें। आप सोचें और आपको दिखना शुरू हो जाए, आप सोचें और नंबर डायल हो जाए। इस पर भी साइंटिस्ट काम कर रहे हैं। जैसे वो थ्री डी टेलीविज़न है ना, थ्री डी टेलीविज़न की बिक्री नहीं होती, आप सब जानते हैं। मालूम है क्यों नहीं होती? क्योंकि उसे चश्मा लगा के देखना होता है। <laughs> और साइंटिस्ट इस चीज़ में घुसे पड़े हैं, लगे पड़े हैं पिछले कई सालों से। मैंने कई रिपोर्ट्स पढ़ी हैं कि थ्री डी टीवी को बिना चश्मे के देख सकें, क्योंकि अगर ये हो गया तो बूम, टेलीविज़न में फिर से क्रांति आएगी, सारी टेलीविज़न रिप्लेस होकर थ्री डी आ जाएंगी। जैसे ब्लैक एंड वाइट गया, कलर आ गई, और वो डिब्बे वाली टीवी गई, फ्लैट स्क्रीन आ गई। तो ऐसे ही जिस दिन थ्री डी टीवी बिना चश्मे के देखी जा सकेगी, सारे टेलीविज़न सेट सबको बदलने पड़ेंगे और सबके घर पे थ्री डी आ जाएंगे। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि वर्तमान में अगर किसी रिसोर्स की कमी महसूस हो रही है तो सिर्फ दिमाग में है, ज़रूरत नहीं है उन चीज़ों की। उनके बिना आपकी चीज़ों को बहुत बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज और मैनेज किया जा सकता है। सिर्फ मैनेज ही नहीं किया जा सकता, आउटकम भी निकाला जा सकता है, बेहतर उपलब्धियां हासिल की जा सकती हैं। आपकी परेशानियों का अंत कब होगा? आप जब चाहेंगे तब हो जाएगा। चार महीने का टाइमलाइन मिनिमम आएगा। जैसे पाइल नंबर वन के लिए मैं रीड कर रहा था तो उसमें टाइमलाइन आई ही नहीं, मैंने बताया ही नहीं उनको, क्योंकि उनकी प्रॉब्लम से निकलना बिल्कुल चुटकी बजाने वाला काम था।
सामने खड़ा है सॉल्यूशन, आप पकड़ नहीं रहे। आपके लिए भी वही है, चार महीने कुछ होते नहीं है। चार महीने बहुत जरा सा समय है, यूं निकल के देखिए 2022 शुरू हुआ था, चार महीने बीत गए हैं। जब मैं ये रीडिंग कर रहा हूँ जुलाई अप्रैल का महीना चल रहा है। वैसे ये टाइमलेस और जनरल रीडिंग है, तो जब भी आप इसको देख रहे हैं ये आपके साथ रेजोनेट करेगी। इसको अप्रैल और 2022 से कनेक्ट ना करें। डिसीजन की बात करते हैं, सोचते हैं सही डिसीजन है, लेने की कोशिश करते हैं, चीज़ों को पोस्टपोन करते हैं, थोड़ा समय बीतने के बाद जब चीज़ें खराब हो जाती हैं तो लगता है यार वो वाला डिसीजन सही था, एक्चुअली वही वाला सही था। स्टिक हो जाइए। कुछ चीज़ों को कभी-कभी छोड़ देना चाहिए, जैसे कुछ उपलब्धियां हैं जीवन में, ठीक है, जिसको कभी-कभी कहते हैं ना कि अगर आपने सपोज करिए सोचा था कि इतना हो जाए आज के दिन तो काफ़ी है, उतना हो गया, अब उसके बाद एक्स्ट्रा एफर्ट करने की कोशिश मत करिए, क्योंकि वो एक्स्ट्रा एफर्ट जो उतना बना है उस बने को बिगाड़ सकता है और उसके लिए आप परेशान हो सकते हैं बाद में। तो ये चीज़ें नहीं करनी है। फिनेंशियल मामलों में आपके द्वारा सोचे गए प्लान सही हैं, गलत नहीं है, उनमें थोड़ा सा रिफाइननेस करने की ज़रूरत है, तो थोड़ा पुनर्विचार कर लें, कुछ नुआंसेस, कुछ बारीकियां छांट कर निकाल दें और अपने प्लान पर काम करें, लेकिन जल्दीबाजी नहीं करना। एक रात में सक्सेस होने का प्लान बंद कर दें, क्योंकि इसकी पॉसिबिलिटी कतई कभी भी नहीं होगी। लेकिन हाँ, कंसिस्टेंसी से पॉसिबिलिटी संभव है, लेकिन कैजुअलनेस से बचना होगा। अगर आप कुछ मामलों में अपने आप को रिजिड पा रहे हैं कि आप अपने नेचर को बदल ही नहीं पा रहे, और आपको पता है कि अपने व्यवहार में थोड़ा परिवर्तन करें तो शायद चीज़ें आपके लिए बदल जाएं, तो ये समय है जब अपने व्यवहार में आपको परिवर्तन करना चाहिए, अपने व्यक्तित्व में थोड़ा सा चेंजेस लाना चाहिए, क्योंकि समय की मांग के अनुसार नहीं बदलने वाली चीज़ें नष्ट होती हैं। कई सारी अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी कंपनीज जिनके बिना हमारा जीवन बिल्कुल भी संभव नहीं था, उन कंपनीज का नामो निशान खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि समय के साथ उन्होंने सिर्फ एक चीज़ नहीं की, वो था परिवर्तन। परिवर्तन संसार का नियम है, परिवर्तन को करें, परिवर्तन नहीं करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी। चलिए, ओरेकल कार्ड्स निकाल लिए हैं मैंने, देखते हैं ओरेकल कार्ड्स आपके लिए क्या इन्फॉर्मेशन लाए हैं। फर्स्ट पोजीशन पर आपके लिए कृष्ण, सेकंड पोजीशन पर आपके लिए कार्ड अपीयर हुए हैं Shri Brahma, card number three आपके लिए अपीयर हुए हैं तेजस, फोर्थ पोजीशन ध्यान, कार्ड नंबर फिफ्थ और लास्ट आपके लिए अपीयर हुआ है वात। वात हमारे शरीर की एक क्रिया होती है जिसको हम वायु से जोड़ते हैं। वायु मतलब हवा, एयर। हमारा शरीर हवा, पानी, इन सारी चीज़ों से मिलकर बना होता है ना। जैसे हमारी बॉडी में सेवेंटी परसेंट पानी होता है, ये सभी को पता होगा। हमारे दिमाग में भी बहुत सारा पानी होता है, लेकिन <laughs> इसका यह मतलब नहीं कि पानी से हम दिमाग बना सकते हैं। ये प्रकृति ने किया है, ईश्वर ने किया है, उनका क्रिएशन है। जैसे आपको एक मज़ेदार बात बताऊं कि पिछले कई सालों से साइंटिस्ट रिसर्च कर रहे हैं गेंडे के ऊपर। गेंडा होता है ना, राइनोसियस, उसकी जो आ, सींग होती है उसके नाक के ऊपर, उसके ऊपर रिसर्च कर रहे होते हैं, क्योंकि टेक्निकली नेचुरली वो सिर्फ प्रोटीन और पानी से मिलकर के बनता है बस, और कुछ नहीं होता उसमें। लैब में नहीं बना सकते <laughs> वो प्रकृति की लैब में बना है। तो आपके लिए <clears throat> अपने आप को सिर्फ एक ऑरा में महसूस करना और उस ऑरा में स्थिर रहना सबसे इंपॉर्टेंट है। जब आप एक एंजाइटी की फील लेते हैं, शुरू नहीं हो जाती वो फीलिंग, सिर्फ फील लेते हैं, दिल अंदर पेट में गुड़गुड़ शुरू हो जाती है, अंदर से मन कहता है, आपको लगता है आगे करना चाहिए इस काम को, और अंदर से मन कहता है रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, वहाँ रुकने की ज़रूरत है। वो गुड़गुड़ वात है, वो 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 एक ऐसी सिचुएशन हो जाती है जब आपका अंतर्मन कहता है कि इस मामले में रुकने की ज़रूरत है, और वहाँ रुक जाइए, आगे मत बढ़िए। कृष्ण और ब्रह्मा जो कहते हैं कि चीज़ें आपके लिए बढ़ रही हैं, बन रही हैं और लगातार बनती जा रही हैं, ना सिर्फ बनती जा रही हैं बल्कि परिवर्तित होती जा रही हैं, लेकिन आपको ग्रेसफुल होना होगा, अपने स्वाभिमान, अपने आत्मसम्मान को जगाना होगा और <clears throat> सिर्फ अपने लिए काम करने की ज़रूरत है, और वो भी एक चीज़ पर फोकस करके। मल्टीटास्किंग बंद कर दीजिए, आपकी जो योजना है उसके ऊपर काम शुरू करिए। रिसोर्सेस आपके पास पूरे पक्के बने हुए हैं, किसी तरह के रिसोर्सेस की कमी नहीं है। डिसीज़न के मामलों में अपने आप को थोड़ा चूजी करें और अपने डिसीज़न को अपने ही द्वारा वायलेट ना करें, वायलेट मतलब निर्बाध ना करें, उनका खंडन ना कर दें, आगे बढ़ें। और किसी भी पर्सन के सामने खुद को जज करने की कोशिश बंद कर दीजिए, अपने लिए अपने आप को जज करने की कोशिश बंद कर दीजिए। ये सबसे बड़ी चीज़ है जो आपको बंद करने की ज़रूरत है <clears throat> क्योंकि अगर आप खुद को जज करते रहेंगे बार बार, हर बार, हर चीज़ के लिए, तो आप अपने अंदर एक सेल्फ डाउट ले आएंगे जो मुश्किलें पैदा करेगा और ये मुश्किलें आपको परेशानी में डाल देंगी। तो इन चीज़ों से निकलिए। सबसे ज़्यादा ख्याल आपको जिस चीज़ का रखना है वो है आपके पेट की गुड़गुड़ का, जो वात है। वात मतलब वायु, हवा। हवा का अब इसका मीनिंग क्या है, ये तो सिर्फ एक सिंबल है। आपको पता होता है कि क्या करना चाहिए, लेकिन वो न करके आप कुछ और करने लगते हैं, और जब आप कुछ और करते हैं तो अंदर एक गुड़गुड़ाहट हो जाती है, अंदर एक फील, एक एंजाइटी का वातावरण बनने लगता है, अजीब सा लगने लगता है। जान रहे हैं लेकिन फिर भी लगे हुए हैं। हट जाइए उस चीज़ से, कुछ चीज़ों को छूट जाना चाहिए। हर जगह सफलता नहीं मिल सकती, ये जानिए। जो सफलता मिल रही है अचीव करते चलिए। छोटी छोटी सफलताएं मिलकर बड़ी बन जाती हैं। एक एक रुपए सौ रुपए बन जाते हैं, सौ सौ रुपए हजार बन जाते हैं। ऐसे ही होता है ना सब कुछ। तो एक एक करके धीरे धीरे करके आगे बढ़िए। आपकी प्रॉब्लम्स का अंत चार महीने में होना है, तो चार महीने आपको क्या करना है, इन चार महीनों में प्लान करिए और प्लान पर फोकस होकर काम करिए। ध्यान ध्यान ध्यान।
अगर आप डिस्ट्रैक्शन को हटाकर काम करते हैं तो सफलता आपकी सुनिश्चित, कोई रोक नहीं सकता। पाइल नंबर टू, आपके लिए आज की रीडिंग को यहीं क्लोज करूंगा। आज की रीडिंग, आज का टॉपिक आपको कैसा लगा, अपने अनुभव, अपने एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए bye bye. Hello pile number three, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने श्री कुबेर जी को चूज किया था एज अ पाइल। चलिए अब आपके लिए रीडिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए आज टैरो की ओर से क्या गाइडेंस आती है कि आपकी परेशानियों का अंत कब होगा, क्या करना चाहिए। ये सारी चीज़ें आज कवर होंगी। कार्ड नंबर वन आपके लिए मेरे पास अपीयर हुआ है five of cups. Second position पर आपके लिए जो कार्ड अपीयर हुआ है this one is the lovers. Card number three आपके लिए अपीयर हुआ है द सन। फोर्थ पोजीशन पर आपके लिए जो कार्ड आया है this one is six of swords and last card for you is king of sword. Okay, तो आपके लिए पांच कार्ड अपीयर हो चुके हैं pile number three. Pile number three, जैसा कि आप जानते हैं इस समय आप एक नहीं मल्टीपल प्रॉब्लम्स में होंगे, एक से ज़्यादा समस्याओं के शिकार होंगे और इन सारी समस्याओं से एक साथ निपटने की कोशिश कर रहे होंगे और किसी से निपट नहीं पाए होंगे। ये सारी चीज़ें जो आपके जीवन में आई हैं ये आपके जीवन को एक आयाम देने आई हैं। थैंक यू बोलिए इन सारी समस्याओं को, क्योंकि ये समस्याएं आपके जीवन को धकेल देंगी उस ओर जिस ओर सफलता है। यहाँ पर मैं यही कहूँगा, जैसे आप एग्जाम्पल क्या कहूँ, एग्जाम्पल में सिर्फ इतना ही कहूँगा कि लोहे को पीटते हैं तो उसे आकार दे सकते हैं, सोने को गलाते हैं तभी ऑर्नामेंट बन सकते हैं, गहने बन सकते हैं। तो तपना एक तरह से वही मौसम चल रहा है, लेकिन इस तपने में चीज़ों को थोड़ा मैनेज करने की ज़रूरत है। कुछ खास लोगों पर विश्वास करके देख ही चुके आप, अब उस मामले में दोबारा नहीं पड़िएगा। निगेटिविटी और पॉजिटिविटी के बीच में झूल कर भी देख चुके हैं, अब उस चीज़ के बीच में भी आपको झूलने की ज़रूरत नहीं है। मन को पॉजिटिव कैसे रखना है मुझे लगता है मुझे आपको बताना नहीं चाहिए, क्योंकि आपका पास्ट एक्सपीरियंस इस चीज़ में काफ़ी ज़्यादा हो चुका है और अब आप उस चीज़ को समझ चुके हैं कि उस निगेटिविटी में पॉजिटिविटी को देखना कैसे है। लेकिन ईगो को कैसे कंट्रोल करेंगे, क्योंकि जब ईगोइस्ट हो जाते हैं तब चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं। उसे मैनेज करिए। उसे मैनेज करने के लिए कभी-कभी कुछ अलग करने की कोशिश करिए, अपने आप को थोड़ा न्यूट्रल करिए। सबसे आसान तरीका क्या है अपने ईगो को मैनेज करने का? सबसे आसान तरीका है अपनी उपलब्धियां ईश्वर को दे दीजिए।
एकदम से, जैसे कहते हैं ना कि जब कहावत भी है कि जब भगवान नहीं दे रहे होते हैं तो भगवान की याद आती है, जब दे रहे होते हैं तो भूल जाते हैं। जब वे दे रहे हैं, जब कुछ उपलब्धि हासिल हो गई है तो थैंक यू बोलिए, मंदिर चले जाइए, कभी एक प्रसाद चढ़ा दीजिए, घर में ले आइए, घर में भोग लगा दीजिए कि हे ईश्वर आपका धन्यवाद, आपने मुझे इस लायक समझा कि ये उपलब्धि मेरे जीवन में दी, तो उनकी वजह से आई। यहाँ ईगो बिल्कुल डाउन हो जाएगा। और अगर कोई आपको इस चीज़ के लिए उकसाता है, जैसा कि कई बार आपके साथ होता है, तो आपको सिर्फ इतना कहना है, सिर्फ इतना कहना है, सिर्फ एक चीज़, थोड़ा सा गॉड्स पर्सन बनिए, ईश्वर के व्यक्ति बनिए, कहिए देखिए भगवान की कृपा है और सब कुछ वही मैनेज कर रहे हैं, मैं तो सिर्फ एक माध्यम हूँ। जैसे मैं आपके लिए रीडिंग कर रहा हूँ, मैं आपके जैसा एक इंसान हूँ, टैरो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं तो सिर्फ मीडिएटर का काम कर रहा हूँ, माध्यम बना हुआ हूँ। मेरे थ्रू ये बोल रहे हैं, क्योंकि कार्ड्स हैं तो इनकी आवाज़ तो है नहीं, तो मेरे जरिए बोलते हैं, तो मैं खुद को साइड करता हूँ, इनको बोलने देता हूँ, तो ये वैसे ही चलता है। तो यही आपको करना है। और सबसे बड़ी बढ़िया चीज़ कि जब आपका एक अहंकार बनना शुरू हो तो अपने बारे में बातें मत करिए, अपने बारे में इंफॉर्मेशन मत दीजिए। इंफॉर्मेशन देने का दिल करता है, बातें करने का दिल करता है। अगर बातें करनी है तो ईश्वर को ओढ़ा करके करिए। ओढ़ाना मतलब होता है ढकना। ईश्वर को उन चीज़ों से ढक दीजिए या ईश्वर से इन चीज़ों को आच्छादित कर दीजिए कि भैया ईश्वर की कृपा से ये सारी चीज़ें अच्छी हो रही हैं और जो कुछ भी बढ़िया दिख रहा है सब भगवान की कृपा से हो रहा है। भारत में कहते हैं ना कि सब राम भरोसे चल रहा है। राम भरोसे का जो मतलब है वो कई बार गलत अर्थों में निकाल लिया जाता है कि जो चीज़ें ख़राब चल रही हैं या बड़ी मुश्किल से चल रही हैं तो कहते हैं बस राम भरोसे चल रहा है जी। ये नहीं है, ये बड़ी गहरी बात है, गहन बात है कि हम राम के भरोसे पर हैं। राम ही हैं जो हमारे जीवन को सहारा देते हैं। भारत में राम रजे बसे हैं, कण कण में, हमारे खून में, हमारे आचरण में, हमारे व्यवहार में। चोट लगती है तो राम का नाम निकलता है। किसी के पास जाइए, डॉक्टर के पास जाइए, वैद्य के पास जाइए, मुल्ला हकीम के पास जाइए, अगर दवा सबसे परफेक्ट है तो कहता है भाई रामबाण इलाज है इसका। कोई भी धर्म का हो, रामबाण इलाज निकलता ही निकलता मुंह से, क्योंकि रामबाण के बारे, बाण का मतलब तीर, रामबाण जो लोग नहीं जानते कहते हैं तो राम का तीर, राम अगर तीर को <clears throat> अपने धनुष पर चढ़ा करके छोड़ दें तो उस तीर का वार खाली नहीं जा सकता, कतई खाली नहीं जा सकता। ऐसी सिद्धियां राम के पास थीं। शस्त्रधारियों में सबसे महान उनको माना गया है। तो आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनमें अच्छा, वो पहले ईगो वाला क्लियर कर दूं, क्लोज कर दूं। ईगो वाले मामले में चीज़ें राम को दे दीजिए, भगवान को दे दीजिए, जिसको आप मानते हैं उसको समर्पित कर दीजिए कि भाई इन्हीं की कृपा से सब हो रहा है। किसी गुरु को मानते हैं तो भाई गुरु जी की कृपा से सब हो रहा है, हम तो कुछ नहीं कर रहे हैं, हम तो बस जरिया हैं, गुरु जी कर रहे हैं, भगवान राम कर रहे हैं, गणेश जी कर रहे हैं, जिनको मानते हैं। अब उन प्रॉब्लम्स का क्या करें जो बनी है। सारी प्रॉब्लम्स के बावजूद आप आगे बढ़ना बंद ना करें, इस चीज़ का सिर्फ ध्यान देना है, एक चीज़ का ध्यान देना है। प्रॉब्लम्स हैं, इसको हम ऐसे कहते हैं, जंजीरें बंध रही हैं पैरों में, एक के बाद एक जंजीरें पैरों पर पड़ रही हैं, घिसट के चलेंगे लेकिन चलिए, पैरों से रक्त निकलेगा लेकिन आगे कदम बढ़ाना जारी रखिए। एक कदम की बजाय एक इंच, एक सेंटीमीटर ही खिसकेगा पैर, लेकिन खिसकाइए पैर को, बढ़ाइए पैर को और आगे ले जाइए। जब आप इस चीज़ के लिए उद्दत हो जाएंगे, उद्दत का मतलब बहुत ज़्यादा जोश में आ जाएंगे, बहुत ज़्यादा जिद्दी हो जाएंगे। छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको उद्दंडी कहते हैं, ये संस्कृत का वर्ड है उद्दंड। उद्दंड मतलब बड़ा शरारती, और उद्दत का मतलब होता है जिद में आ जाना। <laughs> तो जब इस चीज़ के लिए जोश में आ जाएं, जिद में आ जाएं, उद्दत हो जाएं कि मुझे तो आगे बढ़ना, रुकना नहीं है, एक मिलीमीटर ही खिसकेंगे लेकिन खिसक के मानेंगे, एक मिलीमीटर ही सही, रुकेंगे नहीं, थमेंगे नहीं, तो चीज़ें आपके लिए डिफरेंटली मूव करेंगी। आपके अंदर से एक प्रकार की दया की भावना खत्म होनी शुरू होगी, एक रफनेस, एक रूडनेस आनी शुरू होगी। उसे आना चाहिए। क्यों आना चाहिए? क्योंकि वो रूडनेस आपके जीवन को नई दिशा में खींच करके ले जा सकती है, वो भी जोर शोर से। यहाँ से छः महीने आपकी माइनर प्रॉब्लम्स के लिए, मेजर प्रॉब्लम्स के लिए छः सालों का समय लगेगा, जैसे घर बनाना, जैसे आपकी ड्रीम जॉब का पा जाना, या जैसे किसी ऐसे प्रोजेक्ट का पूरा हो जाना जिस प्रोजेक्ट के लिए अभी कोई तैयारी कहीं दूर दूर तक नहीं है। उन मामलों में ही छः साल, अदरवाइज छः महीने के भीतर आप अपनी प्रॉब्लम से हंड्रेड परसेंट बाहर। लेकिन इस मामले में आपका व्यक्तित्व परिवर्तित होगा, चीज़ें आपके लिए स्वभावगत परिवर्तित हो जाएंगी। आप अपने आप में एक तलखी का अनुभव करेंगे, एक गुस्सा, एक झुंझलाहट का अनुभव करेंगे। लेकिन इन सारी चीज़ों को ना पॉजिटिविटी में लेके चलना है। झुंझलाहट भी ईश्वर की देन है, गुस्सा भी ईश्वर की वजह से आ रहा है, वही दे रहे हैं, और वो गुस्सा ही आपको आगे बढ़ने में मदद करेगा। लेकिन टारगेट कर लीजिए उस चीज़ को जिसे प्राप्त करना है, वो लक्ष्य बिल्कुल सामने सधा हुआ दिखना चाहिए, होना चाहिए, क्योंकि जब लक्ष्य आपके सामने होगा तो उसे प्राप्त करने की जो क्षमता है वो आपकी न सिर्फ बढ़ेगी बल्कि आप उस लक्ष्य को हासिल कर लेंगे और आप अपनी प्रॉब्लम से बाहर निकल जाएंगे। कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है।
है, समस्या तो है, लेकिन बहुत बड़ी नहीं है, इतनी बड़ी नहीं है कि निकला ना जा सके। इस समस्या के बावजूद या इन मल्टीपल प्रॉब्लम्स के बावजूद आप आगे बढ़ रहे हैं, रुके नहीं हैं, और बढ़ना जारी रखिए। कदम दर कदम चलते जाइए, अपने ईगो को शांत कर दीजिए, चीज़ें ईश्वर को समर्पित कर दीजिए, फिर देखिए चमत्कार जैसी चीज़ें आपके जीवन में घटित होने लगेंगी। लेकिन जो पहले हो चुका, लोगों पर भरोसा करके बुरी तरह का धोखा वगैरह खा चुके हैं, वो दोबारा मत करिएगा, इसका ध्यान रखिएगा, नहीं तो अब इसमें आगे बढ़ना शुरू करें फिर भरोसा कर लें, फिर फंसेंगे। पहला कार्ड आपके लिए हनुमान, ओरेकल कार्ड्स आपके लिए हैं मेरे पास। दूसरा कार्ड आपके लिए पित्त। पित्त भी हमारे शरीर की एक स्थिति होती है जिसमें कफ, पित्त और वात, ये तीन चीज़ें होती हैं। पित्त का मतलब होता है एसिडिटी जैसी चीज़, ठीक है। और तीसरे पोजीशन पर लक्ष्मी, लक्ष्मी माता। कार्ड नंबर फोर आपके लिए अपीयर हुआ है माता सीता। और आपके लिए अंतिम कार्ड मेरे पास जो अपीयर हुआ है, दिस वन इज माता सरस्वती। तो तीन देवियां यहाँ पर अपीयर, लक्ष्मी, सीता और सरस्वती। अब इनको समझते हैं कि इनकी ओर से क्या इन्फॉर्मेशन आ रही है। सबसे पहले हनुमान जी कहते हैं करेज सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और करेज से भी ज़्यादा मासूमियत की ज़रूरत है। हनुमान जी का कार्ड जो कहता है आपकी मासूमियत होनी चाहिए, क्या नहीं किया जा सकता ये नहीं जानते आप। फिर से सुने इस लाइन को, आपको पता ही नहीं है कि क्या नहीं किया जा सकता, इस चीज़ के लिए मासूम हो जाइए। इसके लिए मैं क्या एग्जांपल आपको दूं, कैसे समझाऊं इसको। हम्म चलिए, हनुमान जी का कार्ड है, उनके जीवन का उदाहरण लेते हैं। एक बार उन्होंने सोचा कि सूरज जो है आसमान में, ये कोई फल है और मैं इसको खा सकता हूँ। तो कथाओं के अनुसार वे उड़े, सूर्य के पास पहुंचे और उसे मुंह में रख लिया। चारों ओर अंधकार छा गया और समस्या हो ही जानी थी तो हो गई। देवताओं के राजा इंद्र आए और उन्होंने देखा कि एक बालक ने मुंह में सूर्य को रख लिया है। इंद्र बड़े नाराज हुए, उन्होंने आओ देखा ना ताओ वज्र से प्रहार कर दिया। हनुमान जी के चेहरे पर वो लग गया और उनके फेस पर लग गया, तो चोट तो लगी गई थी उनको, लेकिन हनुमान जी भी उनसे लड़ने को उद्धत हो गए। फिर ब्रह्मा जी की सहायता से उनके हस्तक्षेप से ये झगड़ा बंद हुआ, क्योंकि हनुमान जी इंद्र को मारने के लिए भी तैयार हो गए थे, उद्धत हो गए। छोटे बच्चे थे लेकिन फिर भी शक्तिशाली थे, रुद्र के अवतार थे। तो ब्रह्मा जी ने उनको बताया कि भैया रुद्र के अवतार हैं और आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। और फिर देवताओं ने उनसे प्रार्थना करी कि हे कपि, आप सूर्य को छोड़ दें क्योंकि धरती में अंधकार है। तो उनको समझ में आया कि अच्छा, मैंने तो फल सोचा था, तो ये कोई फ्लावर या फल नहीं है, मुझे छोड़ देना चाहिए। तो उन्होंने सूर्य को निकाल दिया।
उनकी इस विनम्रता से, अब हनुमान जी ने ऐसा क्यों किया? हनुमान जी को उस समय पता नहीं था कि ये नहीं किया जा सकता, इट इज़ इम्पॉसिबल, ये नहीं मालूम था, और बिकॉज ये इम्पॉसिबल चीज़ उनको पता नहीं थी इसलिए वो पॉसिबल कर ले गए। इस पूरी कहानी को फिर कभी मैं सुनाऊंगा इत्मीनान से, अभी जल्दी जल्दी में गड़बड़ हो जाएगी। <laughs> मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, डिस्क्रिप्शन में एक और चैनल का लिंक है जिसका नाम है Astroguru Krishna, मेरे नाम पर है। तो आप या तो लिंक देख लें या यूट्यूब पर टाइप करिए Astroguru Krishna, आपको वो चैनल मिल जाएगा। उस पर मैंने बहुत ढेर सारी कहानियाँ बताई हैं, आप उसको देखिए कभी अगर आपने नहीं देखा है तो आपको अच्छा भी लगेगा, और उस पर कई कई कहानियाँ लेकर आता रहता हूँ। तो हनुमान जी की कहानी भी पूरी पूरी लेकर आऊँगा शुरू से, ठीक है, पूरी डिटेल में। अभी यहाँ पर जल्दी जल्दी में गड़बड़ हो जाएगी। तो क्या नहीं किया जा सकता इस चीज़ को भूल जाइए और करना शुरू कर दीजिए, लेकिन अपने आप को एक ऐसी कंडीशन में नहीं डालना है जहां आपके लिए सारी चीज़ों को करना एक दुख स्वप्न साबित हो जाए। हंसते हुए करिए। मैंने बताया था ना कि प्रॉब्लम में है उसके बावजूद आगे बढ़िए, एक मिलीमीटर आगे बढ़िए, लेकिन खुशी से, रो करके नहीं। एक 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 ऐसी मेंटेलिटी के साथ जहां आपने हार मानने से मना कर दिया है कि दुनिया मुझे हराने की कोशिश करे लेकिन मैं हार नहीं मानने वाला। अपने आप को बताइए कि मुझे, अपने आप को बताइए कि मुझे डिमोटिवेट करना इम्पॉसिबल है, किसी भी सिचुएशन, किसी भी कंडीशन के लिए, किसी भी इंसान के लिए। और फिर देखिए कि क्या मोटिवेशन अंदर से आता है, क्या पुश आता है। तो उस एंजाइटी को साइड करिए। जब इन चीज़ों को साइड करेंगे तो होगा क्या? सबसे पहले आपके जीवन में कई प्रकार की धन से संबंधित समस्याएं खत्म होने लगेंगी। आपका कॉन्फिडेंस अपने ऊपर इस तरह का बढ़ेगा कि आप नई नई चीज़ों में रिस्क लेना शुरू करेंगे और फिर सुवास उठेगी। आपके व्यक्तित्व में जो एक तलखी आ जाएगी, उस तलखी का इस्तेमाल, उस उस रूडनेस, उस रफनेस का इस्तेमाल सिर्फ अपने टारगेट तक पहुंचने के लिए करना है और वापस आपको, क्योंकि वो तलखी एक तरह के ईगो को लेकर के आएगी और अभी ईगो को मैनेज करना मैंने बताया है। तो जैसे ही टारगेट अचीव होना शुरू हो, छोटे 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 छोटे, तुरंत उनका सारा श्रेय ईश्वर को देते चले जाइए, ईगो बनेगा ही नहीं, वो सारी रूडनेस रफनेस खत्म होती चली जाएगी, ढहती चली जाएगी। लेकिन टारगेट पर फोकस रहिए और फिर उठेगी सुवास। सुवास मतलब सुगंध, जो कहते हैं कि नेम और फेम आपको मिलना शुरू होगा। कॉन्फिडेंस तो है ही है, और अब लोग आपके बारे में चर्चा करेंगे, आपने अपने जीवन को सफलता तक कैसे पहुंचाया, इसके लिए आप एक उदाहरण बन सकते हैं। ये माता सरस्वती की ओर से आपके लिए गिफ्ट जैसा है, एक समझिए कि उनकी ओर से चीज़ें आई हैं। तो इस चीज़ में आपको इन्वॉल्व होना चाहिए और अपने आप को सक्सीड करके ही छोड़ना चाहिए। तो पाइल नंबर थ्री आपके लिए ये रीडिंग यहीं पर क्लोज करूंगा। उम्मीद है आप चीज़ों को समझ गए होंगे और कैसे मैनेज करना है मैंने डिटेल में आपको बता दिया है। तो आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने अनुभव, अपने एक्सपीरियंस कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।